जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि IPL 2019 में बस अब कुछ ही दिन बाखी रह गए हैं ऐसे में हम आपको आज उन दो खिलाडियों के बारे में बताएंगे जो IPL 2019 में अपनी टीम को चेंबियन बनाने में एहम होमी का निभा सकते हैं तो चलिए जानते हैं उन दो खिलाडियों के बारे में बिराट कोली बिराट कोली IPL 2019 में बेंगलूर की तरफ से खेलते हुए फिर से नजर आएंगे आपको बताते चले कि रोयल चेलंजर बेंगलूर ने बिराट कोली को हर बार रिटेन किया है बिराट कोली एक सांदार बल्लेबाज है बिराट कोली के आगे अच्छे अच्छे गेंदवाजों के पसीने छूट जाते हैं बिराड कोली रन मशीन के नाम से भी जाने जाते हैं जब कोली फोर्म में होते हैं तो उनका बल्ला आग के सिवा और कुछ नहीं उगलता कोली IPL 2019 का खिताब बिता सकते हैं बेट रेट कार्लोस आपको बता दे की कार्लोस संदाज़स हिदराबाद की तरफ से IPL 2018 में खेल रहे थे हिदराबाद ने IPL 2019 में उनको रिटेन नहीं किया इसी बात का फायदा उठाकर के की आर की टीम ने कार्लोस को 5 करोर की भारी रकम अदा करके अपनी टीम में सामिल कर अपनी टीम को एक मजबूर टीम बना ली है आपको बता दे की कार्लोस का जब बल्ला चलता है तो अच्छे अच्छे गेलबाज बोखला जाते हैं कार्लोस एक बहुती सांदार बल्ले बाज है के के आर की टीम को IPL 2019 का खिताने में एहम भूमी का निभा सकते हैं आपके मताबिक इन में से कौनसा खिलाडी IPL 2019 का खिता आप अपनी टीम को जीता सकता है आप अपनी राइकमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें